फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी इस channel Anabasis the learning hub में। आज के सेशन में हम एक इंपॉर्टेंट इशू को डिस्कस करेंगे जो UPSC एस्पिरेंट से रिलेटेड है और ख़ासतौर से उन एस्पिरेंट से रिलेटेड है जो किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहे हैं और साथ ही साथ UPSC एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे हैं। डिस्कशन बेस रहेगा इस क्वेरी पे जो हमारे एक फ्रेंड ने मेरे वीडियोस के कमेंट बॉक्स के माध्यम से शेयर की है। उन्होंने बताया कि वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में ऑलरेडी कार्यरत हैं, कार्य कर रहे हैं और उसी के साथ एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे हैं UPSC एग्ज़ाम्स की, सिविल सर्विसेज की। उन्होंने प्रीलिम्स दिया और अभी MAINS में इन्वॉल्व है, लेकिन प्रीलिम्स जब उन्होंने दिया, अपीयर हुए, तब उन्होंने उन्होंने करंट एम्प्लॉयर को NOC के लिए अप्लाई नहीं किया, लेकिन अब वो करना चाहते हैं MAINS के दरमियान। वो पूछना चाहते हैं कि इस समय जब वो अप्लाई करेंगे तो क्या ये वैलिड होगा या नहीं होगा। ये काफ़ी सेंसिटिव इशू है फ्रेंड्स, और इसको डिटेल में जाने से पहले मैं एक रियल लाइफ इंसिडेंट्स आपके साथ शेयर करूंगा। एक कैंडिडेट, कुछ साल पुरानी बात है, एक कैंडिडेट जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे थे, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के थे, तो इंजीनियरिंग सर्विसेज की भी तैयारी कर रहे थे पैरेलल। पहले जनरली ऐसा होता था, ऑप्शनल भी कॉमन होते थे और सिविल सर्विसेज और इंजीनियरिंग सर्विसेज की प्रिपरेशन पैरेलल करते थे। पहले उनका इंजीनियरिंग सर्विसेज निकला, ज्वाइन किया, इंडियन रेलवेज उनको अलॉट हुई। जब वो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग कर रहे थे उस दौरान उन्होंने फिर से आ, सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम दिया, prelims, MAINS, interview सारे स्टेज क्लियर हो गए और उन्होंने finally Indian revenue services IRS allot हुआ। जब उन्होंने अलॉटमेंट के बाद <clears throat> railways में उन्होंने रिलीविंग के लिए अप्लाई किया, क्योंकि अब वो रेलवेज छोड़ के आईआरएस ज्वाइन करना चाहते थे, तो रिलीविंग के लिए अप्लाई किया। इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर ने उनको रिलीविंग नहीं दिया, रादर उन्होंने लेटर लिखा UPSC को ये बताने के लिए कि इन्होंने जो एग्ज़ाम दिया है ये वैलिड नहीं है क्योंकि इन्होंने बिना NOC के एग्ज़ाम दिया है, इसलिए इनका कैंडिडेचर कैंसिल किया जाए। UPSC ने उनके लेटर को तवज्जो दी क्योंकि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से एक लेटर आया था, UPSC ने उसको कंप्लाई किया और उनका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया। बहुत ही दुखद इंसिडेंट है क्योंकि कितनी मेहनत लगती है सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए। उन्होंने ट्रेनिंग के दौरान पैरेलल उन्होंने मेहनत की, एग्ज़ाम निकाला और उनका कैंडिडेचर कैंसिल हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने टाइमली NOC के लिए अप्लाई नहीं किया था और इसी बात को <clears throat> और उसी बात को उनके डायरेक्टर ने काफ़ी एक्सट्रीम लिया। जनरली ऐसा देखा गया है दोस्तों कि जो कैंडिडेट्स किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहे हैं, UPSC सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम में क्लियर होने के बाद लोग छोड़ देते हैं, रिलीव कर देते हैं, कोई हैसल क्रिएट नहीं करता, क्योंकि जनरली लोग किसी के कैरियर बेटरमेंट में हिंड्रेंस क्रिएट नहीं करते, जाने देते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे मिल जाते हैं, जैसा मैंने इंसिडेंस आपको बताया। तो अगर वन परसेंट भी ऐसा केस हो सकता है तो उस थ्रेट को आपको पहले ही निगेट करके चलना है, उसको असेस करके चलना है, होने नहीं देना है। तो करना ये चाहिए कि जब आप UPSC EXAM के लिए अप्लाई करें, पैरेलली ड्यू डेट पे NOC के लिए अप्लाई ज़रूर कर दें।
अब अगर हम इनकी बात करें जो कैंडिडेट हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपने प्रीलिम्स के टाइम पे अप्लाई नहीं किया, करना चाहिए था, लेकिन अब मेंस के ड्यूरेशन में आप ज़रूर अपनी ऑर्गेनाइजेशन को इंटीमेट कर दें मेल के थ्रू, या जो आपका एचआर विंग है, आपका पर्सनल डिपार्टमेंट है, उसको आप राइटिंग में भी दे सकते हैं कि आप इस एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं और आपको NOC की दरकार है। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे होते हैं जहाँ पे कैंडिडेट हाइड करके प्रिपरेशन करते हैं, बताते नहीं है क्योंकि बताने से उनको ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसे टाइम पे आप सिर्फ अप्लाई कर दें अपने पर्सनल डिपार्टमेंट में, अपने एचआर विंग में मेल कर दें या लेटर लिख दें। आपको NOC नहीं मिलता है वो एक डिफरेंट इशू है, लेकिन एटलीस्ट आपने अप्लाई किया है ड्यू डेट पे, तो इस जो पॉइंट है आने वाले टाइम में जब कन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है, तो आप एटलीस्ट ये बता सकते हैं कि आपने ड्यू डेट पे NOC के लिए अप्लाई किया था। मेरी सलाह यही है कि जब भी आप UPSC सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करें या किसी भी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करें जो आपके करियर बेटरमेंट के लिए आप बेहतर समझते हैं, तो जिस एम्प्लॉयर के साथ आप अभी कार्यरत हैं, जॉब कर रहे हैं, वहाँ पे इंटीमेट ज़रूर करें और NOC ज़रूर ले लें टाइम रहते हुए, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में किसी भी तरह की प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा और जो ये इशू है NOC का, इसकी क्लैरिटी आपको ज़रूर हुई होगी। इसके इस रिलेटेड अगर आपका कोई, कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, हम आ, कोशिश करेंगे आपकी इश्यूज़ को रिजॉल्व करने की। Friends, I wishing you very very best of luck. Stay safe, stay healthy and do take very very good care yourself. जय हिंद दोस्तों।